माघ मास में तिलदान। नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, माघ में तिलों का दान जरूर जरूर करना चाहिए। विशेषकर तिलों से भरकर तांबे का पात्र दान देना चाहिए। शिव पुराण के अनुसार तिल दान बलवर्धक और मृत्यु का निवारक होता है। महाभारत के अनुशासन पर्व में वर्णित तिल दान का महत्व। ब्रह्मा जी ने जो तिल उत्पन्न किए हैं वे पितरों के सर्वश्रेष्ठ खाद्य पदार्थ हैं, इसीलिए तिल दान करने से पितरों को बड़ी प्रसन्नता होती है। जो माघ मास में ब्राह्मणों को तिल दान करता है वह समस्त जंतुओं से भरे हुए नरक का दर्शन नहीं करता। जो तिलों के द्वारा पितरों का पूजन करता है वह मानो संपूर्ण यज्ञों का अनुष्ठान कर लेता है। तिल श्राद्ध कभी निष्काम पुरुष को नहीं करना चाहिए। प्रभु, यह तिल महर्षि कश्यप के अंगों से प्रकट होकर विस्तार को प्राप्त हुए हैं, इसीलिए दान के निमित्त इनमें दिव्यता आ गई है। तिल पौष्टिक पदार्थ है, वे सुंदर रूप देने वाले और पाप नाशक है, इसीलिए तिल दान सब दानों में बढ़कर है। परम बुद्धिमान महर्षि आपस्तम्ब, शंख, लिखित और गौतम ये तिलों का दान करके दिव्य लोकों को प्राप्त हुए हैं। वे सभी ब्राह्मण स्त्री समागम से दूर रहकर तिलों का हवन किया करते थे। तिल गौर घृत के समान हवि के योग्य माने गए हैं, इसीलिए यज्ञों में गृहीत होते हैं और हर एक कर्मों में उनकी आवश्यकता होती है। अतः तिल दान सब दानों से बढ़कर है। तिल दान यहाँ सब दानों में अक्षय फल देने वाला बताया गया है। पूर्व काल में परतम राजर्षि कुशिक हविष्य समाप्त होने पर तिलों से ही हवन कर कर तीनों अग्नियों को तृप्त किया था। इससे उन्हें उत्तम गति की प्राप्ति हुई थी। महाभारत अश्वमेधिक पर्व अध्याय बानवे के अनुसार तिल दान करने वाला मनुष्य पापों से मुक्त होकर शुद्ध हो जाता है। तिल के ढेर का दान करने वाला स्वर्ण भूषित दिव्य विमान पर आरूढ़ होकर पितृलोक में सम्मानित होता है। वह तिल का दान करने वाला मनुष्य महान यश और इच्छा अनुकूल रूप धारण करने की शक्ति पाकर साठ हजार वर्षों तक पितृलोक में सुख और आनंद भोगता है। ब्रह्म वैवर्त पुराण के प्रकृति खंड के अध्याय 27 और देवी भागवत पुराण के स्कंद 9 अध्याय 30 के अनुसार जो भारतवर्ष में ब्राह्मणों को तिल दान करता है वह तिल के बराबर वर्षों तक विष्णुधाम में सम्मान पाता है। उसके बाद उत्तम योनि में जन्म पाकर चिरंजीवी हो सुख भोगता है। तांबे के पात्र में तिल रख कर दान करने से सौ गुना फल मिलता है। गरुड़ पुराण के आचार खंड अध्याय इक्यावन के अनुसार दान करने से अभिष्ट संतान की प्राप्ति भी होती है। माघ मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी को षटतिला एकादशी कहते हैं। इस दिन तिल का उपयोग करना लाभकारी माना गया है। एकादशी का व्रत करने से मनुष्य के सभी पापों का नाश होता है। इस दिन तिल के तेल की मालिश करनी चाहिए और तिल का उपटन लगाकर स्नान करने के पश्चात सूर्य देव का पूजन करना चाहिए। मान्यता अनुसार माघ मास में जितना तिलों का दान किया जाता है, हजारों सालों तक स्वर्ग में रहने का अधिकार प्राप्त होता है। षटतिला एकादशी पर छह प्रकार से तिल का उपयोग करना सर्वश्रेष्ठ माना गया है। तिल से स्नान, तिल की उपटन, तिलोदक, तिल का हवन, तिल का भोजन और तिल का दान। तिल का दान करने से दुर्भाग्य, दरिद्रता और अनेक प्रकार के कष्टों से मुक्ति मिलती है। षटतिला एकादशी के दिन तिल मिले जल से स्नान करने, तिल का उपटन लगाने, तिल मिला हुआ जल पीने, तिल के लड्डू खाने और तिल का दान करने से व्यक्ति के कायिक, वाचिक और मानसिक पाप नष्ट हो जाते हैं। इस दिन वैदिक ब्राह्मणों को तांबे के कलश में तिल भरकर उस पर गुड़ रखकर दान देने का महत्व है। इस दिन सौभाग्यवती महिलाओं को सौभाग्य सामग्री के साथ साथ तिल से बनी सामग्री दान देनी चाहिए। इससे सुहाग की रक्षा होती है। षटतिला एकादशी के दिन गायों को तिल, गुड़ और घास खिलाने के बाद पानी पिलाने से पितर प्रसन्न होकर जीवन के सभी सुखों का आशीर्वाद देते हैं। इस दिन लाल गाय को तिल, गुड़ और घास खिलाने का भी महत्व है। महाभारत के अनुसार जो मनुष्य माघ मास में तपस्वियों को तिल दान करता है, वह कभी नरक का दर्शन नहीं करता। षटतिला एकादशी के दिन तिल के साथ दक्षिणा भी दी जाती है। इस दिन तिल के लड्डू बनाते समय उसमें सिक्के रखकर तीर्थ स्थान में पुरोहितों को दान में दिया जाता है। इसे एक तरह का गुप्त दान भी कहा जाता है, जिससे सभी प्रकार के संकटों का नाश होकर शुभता आती है। षटतिला एकादशी पर काले तिल का दान करने से पितृदोष, राहु केतु और शनि के बुरे प्रभाव समाप्त हो जाते हैं। व्रत के दिन तिल और अन्य चीज़ों का दान करने से बड़े से बड़ा संकट टल जाता है और सभी प्रकार के कष्ट दूर होकर मृत्यु के पश्चात मोक्ष की प्राप्ति होती है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट्स अवश्य करें और इसी प्रकार रोचक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। हमारे चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद।